नवश्कार मैं हूँ सुक्रती इरोय चैटियोजी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है सूर्य जब राशी परिवर्तन करते हैं तो इसे संक्रांती कहा जाता है इस समय सूर्य व्रशब राशी में गोचर कर रहे हैं जहां पर अपनी अवधी पूर्ण करने के बाद अब मित्वन राशी में गोचर करेंगे सूर्य 14 जून को मित्वन राशी में प्रवेश करेंगे इस राशी परिवर्तन को ही मित्वन संक्रांती के नाम से जाना जाता है सूरी की संक्रांती जोतिश शास्त्र में बहुत ही विशेश मानी गई है क्योंकि जोतिश शास्त्र में सूरी को ग्रहों का अधिपती कहा गया है सूरी को आत्मा भी माना गया है वहीं सूरी उर्जा के भी कारक है इस बार की संक्रान्ती विशेश है क्योंकि इस बार संक्रान्ती रविवार के दिन पढ़ रही है 14 जून को रविवार है और रविवार का दन सूरी का दन बाना गया है इसलिए इस दिन की संक्रान्ती विशेश फल्दाई है संक्रांति का पुन्यकाल 14 जून को 12 बचकर 22 मिनट से शुरू होगा और शाम 7 बचकर 20 मिनट तक रहेगा वहीं संक्रांति काल का समय 13 और 14 जून की रात 12 बचकर 22 मिनट पर होगा संक्रान्ति का महापुनिकाल का शुब समय शाम पांच बचकर एक मिनट से साथ बचकर बीस मिनट तक रहेगा जोतिश शास्त्रों के मताबिक मिथुन संक्रान्ति, मिथुन कर्क, सिंग, कन्या, तुला, वरिशिक और कुम्ब राशी के जातकों के लिए शुब है उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें